हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं आप सभी को आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के Biology का वीवीआई सब्जेक्टिव प्रश्न करेंगे। वही क्वेश्चन करेंगे जो आपके एग्जाम में पूछे जाने की बहुत ही ज़्यादा संभावना हो, ठीक है। तो सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है आपके एग्जाम के लिए, तो सभी स्टूडेंट वीडियो को अंत तक देखिएगा और सभी प्रश्न को याद कर लेना है, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न क्या है आपका, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम क्या है, और क्वेश्चन पूछा जाता है और पूछा भी गया है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम क्या है, स्पष्ट करें। देखिए आंसर में आप सभी को लिखना है यह रोग पुरुष में होता है। ध्यान रखिएगा जो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम ये जो रोग है यह किसमें होता है, पुरुषों में होता है। ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है, जिसमें गुणसूत्र की संख्या सैंतालीस होती है। ऑब्जेक्टिव में बहुत बार पूछा गया है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, सैंतालीस होती है, याद रखिएगा। यह रोग तेईसवीं जोड़ी के ट्राइसोमी के कारण होता है। बताइए क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम है, ठीक है, यह रोग कैसे कैसे होता है, तेईसवीं जोड़ी के ट्राइसोमी के कारण इसमें एक एक्स की उपस्थिति हो जाता है ज़्यादा, ठीक है, तो इसीलिए क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम होता है। जिस, जिस, देखिए जिस, जिसका गुणसूत्रीय प्रारूप जो होता है, इसका गुणसूत्रीय जो प्रारूप है चौवालीस प्लस चौवालीस ए प्लस एक्स एक्स वाई होता है, इसमें एक गुणसूत्र की अधिकता हो जाती है, इसीलिए क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम हो जाता है। तो पहचानिएगा कैसे, देखिए इस रोग से ग्रसित पुरुष में मादाओं के लक्षण व्यक्त हो जाते हैं, यानी जो ये पुरुष में होता है तो इसमें पुरुष जिस रो जिस व्यक्ति को ये क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम हो, होगा उसमें मादाओं के लक्षण व्यक्त होने लगते हैं, ठीक है। तो यही आपका क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम है, एक बार दो बार पढ़िए आपको याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला इसका पीडीएफ दे देंगे टेलीग्राम पर, जो इस चैनल का नाम है अभी टेलीग्राम का भी नाम है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। देखिए दूसरा क्वेश्चन, अंतः प्रजनन क्या है। देखिए देखिए अंतः प्रजनन क्या है, आंसर लिखिए, एक ही नस्ल के पशुओं के बीच होने वाले प्रजनन को, यानी एक ही नस्ल का पशु होना चाहिए और उसके बीच उसके मध्य होने वाले प्रजनन को ही अंतः प्रजनन कहा जाता है, ठीक है। बहुत ही सिंपल वे में लिखे हैं तो आपको याद कर लेना है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन देखिए, और कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या हीमोफीलिया को रक्त स्रावी रोग क्यों कहा जाता है, हीमोफीलिया को रक्त स्रावी रोग क्यों कहा जाता है। देखिए बहुत ही आसान है, ठीक है। देखिए याद कीजिएगा किस तरह से, और इतना लंबा नहीं है, बहुत ही आसान है। देखिए पढ़ते हैं आप तुरंत याद कर लीजिएगा। देखिए आंसर देखिए, यह एक लिंग सहलगन और प्रभावी लक्षण है। याद रखिएगा हीमोफीलिया जो है यह एक लिंग सहलगन और प्रभावी लक्षण है, इतना याद कर लीजिएगा। देखिए इसका जीन एक्स गुणसूत्र पर पाया जाता है, इसका जो जीन है हीमोफीलिया का जो जीन है, इसका जो जीन है एक्स गुणसूत्र पर पाया जाता है, ठीक है। यह रोग प्रायः पुरुषों में ही होता है, ठीक है। जो ये हीमोफीलिया है यह जो रोग होता है प्रायः पुरुषों में ही होता है। और मादा क्या होती है, मादा इस रोग का क्या होती है, वाहक होती है। यानी मादा में हो, होगा कैसे होगा, देखिए मादा में यह रोग तभी होता है, ठीक है, मादा में यह रोग तभी होता है जब इसके दोनों गुण एक्स गुणसूत्र पर, मादा में डबल एक्स गुणसूत्र होता है, जब इसके दोनों गुणसूत्र पर इस, इसका जीन उपस्थित हो, यानी हीमोफीलिया वाला जो जीन होगा इस पर उपस्थित हो जाएगा, तो इस रोग से यह तो, तो ये महिला में भी हो जाएगा, तो इस रोग से यह ग्रसित हो जाएगा, ठीक है। तो इस रोग से ग्रसित व्यक्ति, आप समझिएगा, उपस्थित हो, इस रोग से ग्रसित व्यक्ति में रक्त को जमाने वाला प्रोटीन का संश्लेषण नहीं हो पाता। इस रोग से जो ग्रसित व्यक्ति होगा, रक्त को जमाने वाला जो प्रोटीन होगा उसका संश्लेषण नहीं हो पाता है, ठीक है। यानी इसलिए शरीर के किसी भाग, अगर शरीर का कोई भाग कट जाता है तो रक्त थक्का नहीं हो पाता, नहीं हो पाता है तथा रक्त अविरल रूप से बहता रहता है, इसीलिए हीमोफीलिया को रक्त स्रावी रोग से जाना जाता है, ठीक है, रक्त स्रावी रोग से जाना जाता है। बस इतना ही, एक बार दो बार पढ़ लीजिए, याद हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका क्या है, मौन, मौन पालन से आप क्या समझते हैं, या फिर मौन पालन को ही मधुमक्खी पालन कहा जाता है, ठीक है। तो आंसर लिखिए, मधुमक्खी के छत्तों का रख रखाव करना ही अथवा मौन पालन कहलाती है, ठीक है। यानी मधुमक्खी के छत्तों का रख रखाव करना मधुमक्खी पालन या अथवा नहीं या, या कर या मौन पालन कहलाती है। यह प्राचीन काल से, यानी प्राचीन काल से चला आ रहा यह एक कुटीर उद्योग है, कुटीर उद्योग याद रखिएगा। मधुमक् मधुमक्खी पालन यह क्या है, एक प्रकार की कुटीर उद्योग है। अगला क्वेश्चन है, कार्बनिक खेती से आप क्या समझते हैं, यानी कार्बनिक खेती क्या होता है। आंसर देखिए, खेती की वैसी पद्धति, खेती की वैसी पद्धति जिसमें रासायनिक खाद का प्रयोग नहीं करके, खेती की वैसी जिसमें रासायनिक खाद का प्रयोग नहीं करेंगे, उसमें सिर्फ जैविक खाद का ही प्रयोग करेंगे, ठीक है, तो वही कार्बनिक खेती कहलाता है। खेती की वैसी पद्धति जिसमें हम लोग रासायनिक खाद का प्रयोग नहीं करेंगे, सिर्फ जैविक खाद का प्रयोग करेंगे, ठीक है। जो यूरिया पोटास ये सब होता है आपका रासायनिक खाद होता है, तो इसका प्रयोग नहीं करेंगे, इसमें करेंगे जैविक खाद, जैसे आपका जो गोबर होता है, ठीक है, जो जो जैविक तरीके से बनाया जाता है वही आपका जैविक खाद होता है, ठीक है, तो उसका प्रयोग करेंगे तो वही आपका कार्बनिक खेती कहलाता है, ठीक है। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। सभी क्वेश्चन को एक बार याद कर लीजिएगा। इसी तरह का हम Subjective Question भी, भी लाते रहेंगे। आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जो न्यू स्टूडेंट है, और वीडियो को अवश्य लाइक कर दीजिएगा अगर अच्छा लगा है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में।